फ्रेंट्स आज मैं आपके लेकर आया वो एक बहुत दिल्चास लेशन जैसे आपको सीखना ही पड़ेगा फ्रेंट्स कई बार हमें अपने लाइफ में इस तरह के सेंडेसेज बोलना पड़ता है जहां कहते हैं कोई एक इंसान दो काम करता ہے यानि एक काम खत्म कर लेता है तो दूसरा काम शुरू करता है जैसे मैं नास्ता करके आफिस गया वो खत लिख कर ऑस्तों गया वो खाना खाकर तहलने गया तो friends आपने आपने देखा कि यह subject एक है लेकिन वो दो काम कर रहा है और एक काम खत्म करने के बाद दूसरा काम कर रहा है तो आए friends देखे कि इस तरह के sentences को कैसे बोलना है यानि पहले action के लिए आप having के साथ third form का इस्तिमाल करके अपने sentences को बोलेंगे कैसे बोलेंगे आए इस बात को example में समझें अगर आपको कहना हो नास्ता करके मैं office गया तो sentence के लिए आप कहेंगे having taken breakfast I went to office तो friends आपने हैं देखा कि पहला sentence जहां मैंने बोला नास्ता करके इस sentence के लिए मैंने कहा having taken breakfast यानि नास्ता करके तो इस तरह के sentences को बोलने के लिए आप having third form के मदर से बोलेंगे जैसे later लिखकर वह post office गई तो sentence के लिए आप कहेंगे having written a letter, she went to post office खाना खाकर हम लोग तहलने गए तो sentence के लिए आप कहेंगे having eaten dinner we went for a walk यानि खाना खाकर हम लोग तहलने गए शेर को मार कर वह घर ले गया तो sentence के लिए आप कहेंगे having killed a lion, he carried it home यानि शेर को मार कर वह घर ले गया इस sentence में subject एक है जो दो काम किया शेर को मारा और उसको घर लेकर गया मैं अपना homework करके सो गया तो sentence के लिए आप कहेंगे Having completed my homework, I slept यानि अपना homework खत्म करके मैं सो गया अगर आपको कहना हो कि पैसा लेकर वा बैंक गया तो sentence के लिए आप कहेंगे Having taken money, he went to bank दूसरा काम शुरू करता है तो इस तरह के sentences को बोलने के लिए आप perfect participle का इस्तिमाल करके अपने sentences को बोलेंगे Friends, अगर वाकई आपको या concept शांदार तरीके से समझ में आया तो क्या इस topic पर 2 sentences comment box में लिखेंगे सिर्फ 2 sentences comment box में लिखेंगे और मैं चेक करके बताओंगा कि आपने सई सीखा या गलत फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे lessons के साथ तब तक के लिए Bye